युवा इंतजार कर रहे हैं कि जो हमने 26 तारीख का एग्ज़ाम दिया है उसका परिणाम कब आएगा। बहुत सारे युवा ऐसे हैं जिन्होंने अभी साक्षात्कार दिया था तो वो इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारी फाइनल मेरिट कब आने वाली है। लेकिन महाराज हम धर्म शिक्षक की तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन धर्म शिक्षक जैसा ज्ञान नहीं रखते हैं। हम कर्मों में आसक्ति ना रखकर हम फलों में आसक्ति रखते हैं। बात जानने की ये है, बात समझने की ये है महाराज कि आपने 26 तारीख को पेपर दिया, अब आपका अगला कदम, आपका अगला लक्ष्य होना चाहिए कि हम फिजिकल की तैयारी कैसे करें। अगर आप इस संशय में हो कि हमारा परिणाम पता नहीं क्या होगा, हम फेल होंगे या पास होंगे, तो मुझे लगता है कि आपको धर्म शिक्षक की तैयारी छोड़ देना चाहिए। क्योंकि धर्म शिक्षक का जो छात्र होता है वो ज्ञानी होता है, और ज्ञानी के पास कितना भी दुख आ जाए वो कभी असहज नहीं होता है, वो कभी दुखी नहीं होता है। कितनी भी खुशी हो जाए वो कभी उत्साहित नहीं होता है, क्योंकि उसको पता है कि ये आप परिवर्तनशील है, कभी भी दुख आ सकता है, कभी भी खुशी आ सकती है, ये अनिश्चित है महाराज, इनका कोई पता नहीं कब आ जाए। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये कि अब आप लोगों को फिजिकल में लग जाना चाहिए। तो बहुत सारे युवा हैं जो जानना चाहते हैं, मेरे पास कमेंट कर रहे हैं कि सर हम अगला फिजिकल के लिए कौन सा कदम उठाएं, कैसे तैयारी करें, और हमारा मन नहीं लगता है क्योंकि अभी हमने पेपर दिया तो हम इंतज़ार कर रहे हैं कि पता नहीं पेपर में पास होंगे कि फेल होंगे। देखो प्रभु, मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ सभी महानुभावों से, आप लोग अगर इस क्षेत्र में आए हो, इस क्षेत्र की बात नहीं कर रहा हूँ, आप किसी भी क्षेत्र में जाना, अगर उसमें आपने अपनी आत्मा नहीं डाली, उसमें अपना जज्बा नहीं डाला, उसमें आपने अपना जोश नहीं डाला, उसमें आपने अपनी इच्छा शक्ति नहीं डाली, तो मुझे लगता है कि वो काम आपका निरर्थक होगा, उसका कोई फल नहीं मिलने वाला। अगर आपने थोड़ी सी आत्मा डाल दी महाराज, थोड़ा सा भी संगीत अगर आपने उसमें मिला दिया महाराज अपना, किसका संगीत? अपने कर्म का संगीत, और ऐसा कर्म जो निष्काम भाव से हो, सकाम भाव से नहीं कि हमने एक महीने पढ़ ली अब हम इंतजार कर रहे हैं, दो महीने तक इंतजार करेंगे अब हमारा परिणाम आएगा, ऐसा नहीं होता है। सालों मेहनत की एक दिन परीक्षा होती है, उसका फिर परिणाम आता है। तो सालों मेहनत करने वाले बंदे कभी परिणाम का इंतजार नहीं करते, वो ओनली अपने कर्म में विश्वास करते हैं और कंटिन्यू कर्म करते हैं। तो मुझे लगता है अब मैं जो कहना चाहता हूँ वो ध्यान से सुनो। मैं कहना चाहता हूँ अब आप लोग ग्राउंड पकड़ें। मैं आप लोगों से करवाना चाहता हूँ मेहनत। मैं चाहता हूँ कि आप अपनी ड्रेस लाओ, हाफ पैंट, जूते और सीधा ग्राउंड में पहुँच जाओ। जो बंदे सामान्य ज्ञान में पास हैं उनको हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट बुलाने वाले हैं। ध्यान रखियो, मेरिट का बनाना आपका काम नहीं है, वो सरकार की चिंता है, वो बोर्ड का टेंशन है। आपका ओनली काम है मेहनत करना, सक्सेस पाना और सक्सेस मिलना, ये आप पर डिपेंड करता है। जिस तरह आपने एक पेपर दे दिया और उसके लिए तीन महीने इंतजार करोगे कि जब रिजल्ट आएगा, जब हम दौड़ेंगे, ये हम नहीं कह रहे हैं महाराज, ये हमारे शास्त्र कहते हैं कि आप जीवन में कभी सफल नहीं हो सकते। आज हम लोग कम सफल क्यों हैं? आज मैं आप लोगों को पहली सफलता पता क्या मानता हूँ? क्योंकि आपने धर्म का रास्ता चुना, ये आपकी पहली सफलता है।
अगर आपने धर्म का रास्ता सुना है ना महाराज, तो ध्यान रखना सब फिर ईश्वर पे छोड़ दो, कुछ भी आपका नहीं है। आपका ओनली एक ही काम है कि आप कर्तव्यों का निर्वहन करें, अपने दायित्वों को अच्छे से निभाएं। और आपका आज पहला दायित्व है कि जो लक्ष्य हमने तय किया है तो उसके जितने भी नियम हैं, जितने भी उसके मापदंड हैं, उसको कर्म की आसक्ति में लगकर उसको पूरा करें। सारे टास्क अगर आपको पूरा करना है ना महाराज, तो आपको फलों की चिंता छोड़नी होगी। मैं फिर से बोल रहा हूँ, इसलिए आप लोग मेहनत करें। अब यहाँ पर वैसे ये आता है कि हम ग्राउंड में जाके क्या करें। देखो प्रभु, बहुत सारे बंदे हैं, मुझे पता है कि बहुत समय से नहीं दौड़े होंगे, तो अब आप लोगों को यही काम करना है कि प्रभु ग्राउंड में जाओ, शुरुआत में हल्की हल्की प्रैक्टिस करना है। शुरू में कोई पहलवान नहीं होता है, शुरू में सभी एक ही राउंड मार पाते हैं, मुश्किल से वो भी नहीं मार पाते हैं। और जब ग्राउंड के साथ कुछ समय बिताओगे तो आप पंद्रह से बीस राउंड आराम से मार लोगे। तो ग्राउंड को पकड़ो, ग्राउंड से यारी करो, दोस्ती करो, उसी को भगवान मानो, उसी का स्मरण करो। इसके बाद अपना जो ज्ञान अर्जित करने का जो नियम है पढ़ने का, उसको भी साथ में रखो। आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो मैं यही संदेश देने आया था कि अब आप लोगों को मेहनत करनी है पूरी ईमानदारी से फिजिकल में। इसके बाद कई बंदे ऐसे हैं जिनको लगता है कि मैं सामान्य ज्ञान में पास नहीं हो पाऊँगा, बहुत जल्दी अगली भर्ती आएगी। एक बात और सुना देता हूँ कि इस वैकेंसी की थोड़ी सी मुझे जानकारी मिली है कि जो छब्बीस तारीख को पेपर हुआ था उसमें एक सौ अट्ठाईस वैकेंसी है, कुल एक सौ अट्ठाईस वैकेंसी की मुझे जानकारी मिली है। अभी निश्चित नहीं है लेकिन मुझे जानकारी मिली है। तो मैंने आपको लोगों को पहले भी बोला था कि सौ से डेढ़ सौ के बीच में वैकेंसी होगी, तो बीच में ही निकली फिक्स। ठीक है प्रभु, चिंता नहीं करो, बहुत सारी वैकेंसी है, नंबर आएगा। बस सामान्य ज्ञान में अगर आप पास हो जाते हो, क्योंकि सरल पेपर बहुत आया था धर्म शिक्षा का, तो उसमें बहुत सारे बंदे पास होंगे। सामान्य ज्ञान की चिंता होनी चाहिए, लेकिन ध्यान रखना हर कोई सफल नहीं होता है पहली बार में। अनुभव भी कोई चीज़ होती है, ठोकरें भी कोई चीज़ होती है, यानी कि हमें गाली भी खानी होती है, हमें असफलता भी देखनी होती है, तब हम अनुभव जैसा फल प्राप्त करते हैं और सफलता को प्राप्त हो जाते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।